Hello friends, welcome back to Unicorn Academy. तो फ्रेंड्स, COMEDK का आंसर की जो है वो आ गया है एंड आप वहां से आप अपना मार्क्स जो है वो चेक कर सकते हैं कि 180 में से आपका कितना मार्क्स जो है वो आ रहा है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग COMEDK के रिलेटेड कुछ important dates के बारे में देखने वाले हैं एंड मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आंसर की से जो आपका मार्क्स निकल रहा है तो उस मार्क्स के करस्पॉन्डिंग आपका कितना रैंक आने वाला है एंड आपको किस college की तरफ फोकस करना चाहिए। एंड फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग counselling procedure के बारे में भी देखने वाले हैं। मैं आपको बताऊंगा कि कैसे कैसे करना है एंड फ्यूचर में आपकी कैसे मदद कर सकते हैं हम। ओके, तो फ्रेंड्स चलिए अब हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कीजिए, क्योंकि अब हम COMEDK के रिलेटेड बहुत सारे ऐसे वीडियोस डालने वाले हैं जो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल हो सकता है। तो फ्रेंड्स, हम स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को कुछ important dates से। तो जैसा कि आपको पता है कि आंसर की जो है वो पब्लिश कर दिया गया है एंड वो अगर डेट की बात करें तो 23 अगस्त को वो पब्लिश किया गया है एंड आप इस प्रोविजनल आंसर की जो इसको चैलेंज भी कर सकते हैं अगर आपको कोई आंसर इसका गलत लगता है एंड वो 26 अगस्त को आप कर सकते हैं एंड जो फाइनल आंसर की आने वाला है वो 31 अगस्त को आने वाला है। तो अगर इसमें कोई भी गड़बड़ी होता है तो जो फाइनल आंसर की आएगा वो फाइनल होगा एंड, अ, कुछ मार्क्स का अंतर भी आ सकता है आपका, तो आप फिर से उसके बाद अपना मार्क्स जो है वो चेक कर सकते हैं। एंड अगर ऑफिशियल रिजल्ट की बात करें तो COMEDK का जो रिजल्ट आने वाला है वो 4 सितंबर को आ जाएगा आपका, तो वहां से आपको पूरा पता चल जाएगा कि आपके इतने मार्क्स हैं एंड आपका इतना रैंक है। लेकिन उससे पहले अगर आपको अभी पता करना है कि इस मार्क्स के करस्पॉन्डिंग आपका कितना रैंक जाने वाला है तो मैं इस, इस वीडियो में आपको वो भी बता दूंगा। एंड अगर counselling की बात करें तो COMEDK के counselling के डेट्स अभी अनाउंस नहीं किए गए, रिजल्ट के बाद वो कर दिया जाएगा एंड हम उसके बारे में आप हमारे चैनल पे देख सकते हैं, हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा एंड हम counselling procedure पूरा आपको बता देंगे एंड कौन-कौन से कॉलेजेस आपके लिए सही रहेगा किस रैंक पे एंड आपको किस किस college पे फोकस करना चाहिए एंड अब चॉइस फिलिंग ऑर्डर में हम आपकी बहुत मदद करने वाले हैं, तो हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने अगले पार्ट की तरफ एंड पहले हम लोग देख लेते हैं कि आपका मार्क्स जो आया, जो आंसर की से आप निकाल रहे हैं, आपका इतना मार्क्स है तो उसके करस्पॉन्डिंग आपका कितना रैंक होने वाला है। तो friends, marks vs rank section चालू करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि हमने किन फैक्टर्स पे ये लिस्ट जो है वो आपके लिए तैयार किया है। तो हमने तीन फैक्टर्स पे लिस्ट तैयार किया है। पहला तो लास्ट ईयर ट्रेंड्स को हमने देखा है कि किस ट्रेंड से ये चल रहा है, हमने लास्ट 3 टू 4 इयर्स का एनालाइज किया है, देन हमने ये लिस्ट प्रिपेयर किया है। सेकेंड फैक्टर जो हमने ध्यान रखा वो है कंपटीशन का फैक्टर, जिससे आपको पता है कि इस बार जो है टाइम ज़्यादा मिला है एंड इसलिए जो है ज़्यादा लोगों ने अप्लाई किया है, ज़्यादा बच्चों ने इस एग्ज़ाम को दिया है, तो उस पर भी जो है उसका भी जो है एक असर पड़ सकता है रैंक लिस्ट पे, तो उसका भी हमने ध्यान रखा है लिस्ट को प्रिपेयर करने से पहले। एंड थर्ड फैक्टर जो है, जो डिसाइडिंग फैक्टर है, वो है पेपर लेवल।
पेपर लेवल पे भी बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। अगर इजी पेपर रहता है तो ज़्यादा मार्क्स पे भी आपका रैंक जो है वो हाई हो सकता है, एंड वही अगर पेपर जो है वो डिफिकल्ट रहे तो आपका कम मार्क्स पे भी रैंक जो है वो अच्छा हो सकता है। तो पेपर लेवल भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो हम इन तीन फैक्टर्स के हिसाब से हमने मार्क्स वर्सेस रैंक का लिस्ट बताया। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम मार्क्स वर्सेस रैंक का लिस्ट देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, हमने ऑलरेडी आपको बता दिया कि हमने तीन फैक्टर्स पे अपना मार्क वर्सेस रैंक लिस्ट आपके लिए प्रिपेयर किया है। एंड जब आपका ओरिजिनल रैंक आएगा तो आप देख सकते हैं कि इसके आसपास ही आने वाला है एंड बहुत ही क्लोज जाने वाला है इसके। तो बहुत ही एनालिसिस करने के बाद हमने ये मार्क वर्सेस रैंक लिस्ट बनाया है। तो फ्रेंड्स, मैं स्टार्ट कर देता हूँ आपको मार्क वर्सेस रैंक लिस्ट बताना। पहले मैं आपको स्कोर बताऊँगा, देन मैं उसके करस्पॉन्डिंग आपका रैंक बताऊँगा। ओके, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर आप एक पेज में नोट डाउन कर सकते हैं। ओके, तो फ्रेंड्स, अगर आपका स्कोर 170 से प्लस है, जैसे आपको पता है कि टोटल 180 मार्क्स का है, अगर आप 170 प्लस मार्क्स लाते हैं तो आप टॉप 10 में जाएंगे, आपका रैंक जो है वो टॉप 10 रहेगा। ओके, एंड अगर आपका स्कोर 170 टू 160 है देन आपका रैंक 11 टू 50 होगा। आप लिमिट्स को देखिए, पहला एंड लास्ट वाला। इसका सीधा सीधा मतलब है कि अगर आपका मार्क्स 170 है तो उसके करस्पॉन्डिंग आपका रैंक 11 के आसपास होगा। अगर आपका मार्क्स 160 है तो उसके करस्पॉन्डिंग आपका रैंक 50 के आसपास होगा। ओके, एंड अगर बात करें अगर आपका स्कोर 159 टू 150 है तो आपका रैंक 51 टू 160 होगा। ओके, देन अगर आपका स्कोर 149 टू 140 है देन आपका रैंक 161 से लेके 380 होगा। ओके, एंड अगर आपका मार्क्स 139 से 130 है देन आपका रैंक जो होने वाला है वो 381 से 900 तक होगा। तो इसका मतलब क्या है, अगर आपका स्कोर 139 है देन आपका रैंक 381 के आसपास होगा। वही अगर आपका स्कोर 130 है देन आपका रैंक 900 के आसपास होगा। ओके, आप लिमिट्स पे फोकस कीजिए, पहला वाला एंड आखिरी वाला। ओके, एंड बीच में अगर आपका कोई स्कोर है जैसे 135 तो इसका मीडियम आप ले लीजिए 381 और 900 का, तो उसके आसपास आपका रैंक रहने वाला है। ओके, तो फ्रेंड्स बात कर लेते हैं आगे। अगर आपका स्कोर 129 से 120 तक है देन आपका रैंक 901 से लेके 1900 तक रहने वाला है। अगर आपका मार्क्स 119 से 110 है तो आपका रैंक 1901 से 3400 रहने वाला है। अगर आपका स्कोर 109 से 100 है देन आपका रैंक 3401 से 6000 रहने वाला है। तो वही अगर आप 180 में 100 मार्क्स सिक्योर करते हैं देन आपका रैंक जो है वो 6000 के आसपास रहने वाला है। ओके, अगर आपका स्कोर 99 टू 90 है देन आपका रैंक जो है वो 6001 से 10500 तक रहने वाला है। तो देख लीजिए आप डिफरेंस यहाँ पे कि अगर आप 180 में 100 मार्क्स लाते हैं देन आपका रैंक 6000 के आसपास रहेगा। वही अगर आप 180 में 90 मार्क्स लाते हैं तो आपका रैंक 10,500 के आसपास रहने वाला है। वही अगर बात करें कि आपका स्कोर 89 टू 80 है देन आपका रैंक 10,501 से 16,500 रहने वाला है। तो अगर आप 80 मार्क्स सिक्योर करते हैं तो आपका rank 16,500 के आसपास रहने वाला है। अगर हम बात करें कि अगर आपका स्कोर 79 टू 70 है देन आपका rank 16,501 से 26,000 रहने वाला है। तो इसका मतलब है कि अगर आपका मार्क्स 79 है देन आपका rank 16,501 के आसपास रह सकता है। अगर आपका मार्क्स 70 है देन आपका rank 26,000 के आसपास रह सकता है। ओके, अब बात करते हैं आगे। अगर आपका स्कोर 69 टू 60 के आसपास है, अगर 69 टू 60 के बीच में आपका स्कोर लाई करता है देन आपका rank 26,001 से लेके 37,000 तक लाई कर सकता है। इसका मतलब क्या है, अगर आपका 60 मार्क्स है देन आपका rank 37,000 के आसपास रह सकता है। अगर आपका 69 मार्क्स है देन आपका rank 26,001 के आसपास रह सकता है। ओके, अगर आपका स्कोर 59 टू 50 है देन आपका rank 37,001 से 45,000 तक रहने वाला है। अगर आपका स्कोर 49 टू 40 है देन आपका rank 45,001 से लेके 50,000 तक रहने वाला है। ओके, तो अगर आप 180 में से 40 मार्क्स लाते हैं देन आपका rank 50,000 के आसपास आएगा। ओके, आपका स्कोर 39 टू 30 है देन आपका rank 50,001 से लेके 54,000 तक रहने वाला है। इसका मतलब क्या है, अगर आप 30 मार्क्स सिक्योर करते हैं 180 में देन आपका rank 54,000 के आसपास जाएगा। ओके, एंड अगर आप मार्क्स, अगर आपका मार्क्स लेस देन 30 है, 30 से कम है, देन आपका rank जो है वो 54,000 से ज़्यादा हो जाएगा। ओके, तो हमने पूरा मार्क्स वर्सेस rank का लिस्ट देख लिया यहाँ पे, एंड आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर आप पेज में नोट डाउन कर सकते हैं। ओके, तो फ्रेंड्स जैसा कि आपको पता है कि COMEDK का रिजल्ट 4 सितंबर को आने वाला है, देन COMEDK का counselling जो है वो चालू हो जाएगा, डेट्स जो है वो आ जाएंगी। तो फ्रेंड्स आपके लिए अभी जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि rank vs college के बारे में आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि किस rank पे आपको कौन से college में कौन सा ब्रांच मिल सकता है। तो फ्रेंड्स जल्दी हम आपके लिए एक ऐसा वीडियो लाने वाले हैं जिसमें आपको पता चल जाएगा कि आपको कौन से rank पे कौन सा college किस ब्रांच में आपको मिल सकता है। तो फ्रेंड्स जैसा कि एग्जाम्पल हम देख ले इसका, मान लीजिए अगर आपका rank 5000 है तो उस वीडियो में हम आपको बता देंगे कि 5000 rank में कौन-कौन से college में कौन-कौन सा ब्रांच मिल सकता है। आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस रख देंगे, आप उसमें अपने लिए बेस्ट जो है वो चुन सकते हैं। सारे college का जो हम रिव्यू भी हमारे चैनल पे डालने वाले हैं, हम top colleges of COMEDK के बारे में डालने वाले हैं, उसके सारे प्लेसमेंट रिकॉर्ड्स आपके सामने रख देंगे, पूरा रिव्यू रख देंगे, आप अपने लिए बेस्ट चुन सकते हैं। इससे आपको चॉइस फिलिंग में बहुत हेल्प होने वाली है। एंड जैसे ही counselling का शेड्यूल आता है तो पूरा counselling procedure हम आपको समझा देंगे। Top colleges of COMEDK का वीडियो डालने वाले हैं जिससे आपको चॉइस फिलिंग में बहुत हेल्प होने वाला है।
rank vs college का वीडियो हम हमारे चैनल पर डालने वाले हैं, जिससे आप पता कर सकते हैं आपको कौन से college के लिए एम करना है, कौन से ब्रांच के लिए एम करना है, देन चॉइस फिलिंग आप इजीली कर सकते हैं। तो बहुत सारे ऐसे वीडियोज हैं जो COMEDK के रिलेटेड हम हमारे चैनल पर डालने वाले हैं एंड आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, तो हमारे चैनल पर बने रहिए। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आप कोई भी अपडेट जो है वो मिस ना करें।